आज हम बनाएंगे पनीर की ऐसी रेसिपी जो बहुत ही करारी और बहुत ही स्वादिष्ट बनती है और इसे सिर्फ आप पाँच मिनट में बना करके रेडी कर सकते हैं। अगर घर में आए अचानक से मेहमान तो आप उन्हें फटाफट से बना करके इस रेसिपी को सर्व कर सकते हैं और वो आपके फ़ैन हो जाने वाले हैं। तो चलिए इस रेसिपी को हम शुरू करते हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ सौ ग्राम पनीर लिया है, जिसके छोटे-छोटे क्यूब्स मैंने कट करके रख लिए हैं। तो ये देखिए यहाँ पे पनीर का जो साइज़ है कुछ इस साइज़ का होना चाहिए। अब सारे पनीर को हम एक बाउल में रख लेंगे।
तो यहाँ पे हमने सारे पनीर को एक बाउल में डाल लिया है। उसमें हम डाल देंगे आधा चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च, स्वाद अनुसार नमक और थोड़ा सा हम इसमें डालेंगे हल्दी पाउडर, वन फोर्थ चम्मच हम इसमें डाल देंगे गोल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच हम इसमें डालेंगे गरम मसाला, साथ ही थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी धनिया की पत्ती और हम इसमें दो छोटा चम्मच मैदा डाल देंगे। मैदा की जगह पे आप कॉर्नफ्लोर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके बाद बिना पानी डाले हम सारी चीज़ों को कुछ इस तरीके से मिक्स कर लेंगे ताकि पनीर के ऊपर मैदा और सारे मसालों का जो मिश्रण है वो अच्छे से कोट हो जाए। तो ये देखिए यहाँ पे पनीर जो है वो रेडी हो गया है। तो
पनीर को हम एक साइड में रख देते हैं और एक घोल तैयार करते हैं। तो बाउल में हम दो चम्मच मैदा डाल देंगे। मैदा की जगह पे आप कॉर्नफ्लोर का इस्तेमाल कर सकते हैं और थोड़ा सा हम इसमें नमक डालेंगे। नमक का इस्तेमाल टेस्ट के अकॉर्डिंग करें क्योंकि पनीर में भी हमने नमक डाला है। थोड़ा सा जीरा पाउडर और थोड़ा सा गोल मिर्च पाउडर डाल देंगे
और एक टुकड़ा नींबू के रस को हम इस तरीके से निचोड़ के डाल देंगे और साथ ही हम इसमें तीन से चार चम्मच पानी डाल देंगे।
एक बार हम इन सबको मिक्स करेंगे तो ये देखिए पानी जो है अभी कम है, तो इसमें हम आधा कप पानी और डाल देंगे और इसका जो घोल है वो हम गाढ़ा तैयार करेंगे ताकि पनीर के ऊपर अच्छे से ये कोट हो जाए। तो अभी मैं आपको घोल की थिकनेस दिखा देती हूँ। ये देखिए अब यहाँ पे मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हैं। तीन ब्रेड को मैंने मिक्सर ग्राइंडर में डाल करके बिल्कुल बारीक इस तरीके का पाउडर तैयार कर लिया है। तो ये ब्रेड क्रम्स रेडी है। अब हमें क्या करना है कि पनीर को हम कुछ इस तरीके से स्पून में उठाएंगे और फिर हम इस घोल में इसे डालेंगे और उसके बाद हम इसे ब्रेड क्रम्स में डालेंगे और ब्रेड क्रम्स के ऊपर पनीर को हम चारों तरफ फैला लेंगे ताकि ब्रेड क्रम्स जो है पनीर के ऊपर अच्छे से कोट हो जाए। तो ये देखिए इसी तरीके से हम सारे पहले पनीर को रेडी कर लेंगे और उसके बाद हम पनीर को डीप फ्राई करेंगे। तो यहाँ पे तेल जो है वो पूरा गर्म है, तो इसमें हम एक एक करके पनीर को डाल देंगे और हाई फ्लेम पे ही लगातार चलाते हुए हम इसे डार्क ब्राउन कलर का कर लेंगे।
ये पनीर की जो रेसिपी है वो बहुत ही झटपट बन जाती है और बहुत ही स्वादिष्ट ये रेसिपी है। तो अगर आप इसे छोटी मोटी पार्टी कर रहे हैं, बच्चों के बर्थडे पार्टी में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये बहुत ही झटपट बनने वाली रेसिपी है। या फिर चाय के साथ आप इवनिंग स्नैक में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये देखिए, इसे हमने लगातार चलाते हुए डार्क ब्राउन कलर का कर लिया है। तो अब हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे और चाय के साथ या चटनी के साथ, सॉस के साथ हम इसे सर्व करेंगे। तो मेरी बताई गई इस पनीर की झटपट बनने वाली रेसिपी को आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.